Hello everyone, welcome back to our channel. आज मैं आपके लाई हूँ ट्वेल्थ क्लास पॉलिटी का चैप्टर फिफ्थ के इंपॉर्टेंट एक्चुअल क्वेश्चन। मैं करवाऊँ क्वेश्चन नंबर एट, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा कि जो एक्सटर्नल पावर्स हैं वो कैसे South Asia के जो बाईलेटरल रिलेशन है यानी कि द्विपक्षीय रिलेशनशिप है उनको कैसे प्रभावित करते हैं और अपने पॉइंट को एग्जाम्पल के साथ वेरीफाई करने यानी कि एग्जाम्पल दें उसकी, ठीक है। अब जो एक्सटर्नल पावर्स हैं, ठीक है, वो South Asia के जो द्विपक्षीय रिलेशन है यानी कि बाईलेटरल रिलेशनशिप है उनको काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि वैक्यूम में कोई भी क्षेत्र मौजूद नहीं है यानी कि कोई भी क्षेत्र एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है। और इसलिए ये आउटसाइड की जो पावर्स होती हैं उनसे ये काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होते हैं, ठीक है। जबकि कितनी भी कोशिश कर लो कि ये बाहरी जो पावर्स हैं उनसे प्रभावित ना हो, फिर भी ये प्रभावित होती हैं, ठीक है। अब साउथ एशियन जो पॉलिटिक्स है उसमें चाइना और जो अमेरिका है वो की प्लेयर्स का रोल निभाते हैं, भूमिका निभाते हैं, ठीक है। इंडिया और चाइना के रिलेशनशिप काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हुए हैं लास्ट दस सालों में, लेकिन जो चाइना के स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है पाकिस्तान के साथ वो इन रिलेशनों को इरिटेंट करती है, ठीक है। अब जो डिमांड बढ़ी है डेवलपमेंट की और ग्लोबलाइजेशन की, उसने दोनों दो जो एशियन जायंट्स हैं उनको क्लोज लाया है और उनकी जो इकोनॉमिक टाई है उस उनको काफ़ी ज़्यादा बढ़ाया है सिंस 1991 तक, ठीक है। अब क्या हुआ है, यूएस जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिलेशंस को एंजॉय करता है इंडिया और पाकिस्तान दोनों के साथ ही उसके बहुत ही अच्छे रिलेशनशिप है, जिसके कारण वो मॉडरेटर की भूमिका निभाता है इंडो और पाक रिलेशन में, ठीक है। यानी कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में वो एक मध्यस्थ का भूमिका निभाता है, ठीक है। इकोनॉमिक रिफॉर्म और जो लिबरल इकोनॉमिक पॉलिसीज़ हैं दोनों कंट्रीज़ की, उन्होंने अमेरिका की जो पार्टिसिपेशन है उस उनकी गहराई को काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर दिया है, ठीक है। अब जो लार्ज साउथ एशियन इकोनॉमी है वो अमेरिका में है, ठीक है। और क्षेत्र की आबादी और बाजार का विशाल आकार क्षेत्रीय सुरक्षा और शांति के भविष्य में अमेरिका को क्या करता है, एक्स्ट्रा हिस्सेदारी देता है। Thank you.